नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Education Classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, बिहार शिक्षक भर्ती phase 2 से रिलेटेड हमने हिंदी व्याकरण शुरू कर दिया था, जिसमें हमने वर्णमाला टॉपिक को दो वीडियो में कवर किया है। अगर उस वीडियो को नहीं देखे होंगे तो जरूर देख लीजिएगा। बिहार शिक्षक भर्ती phase 2 में बहुत ही महत्वपूर्ण रोल अदा करेगा ये हमारी सभी वीडियो। आपको पता होगा कि हिंदी का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है इस बार के बिहार शिक्षक भर्ती में, इसीलिए हमने टॉपिक वाइज जो है प्रैक्टिस सेट शुरू कर दिए हैं हिंदी से। तो हमने पहले और दूसरे वीडियो में वर्णमाला टॉपिक को ख़त्म कर दिया था। आज हमने संधि टॉपिक को उठाया है और लगभग इसमें हम डेढ़ सौ क्वेश्चन जो है कवर करने वाले हैं। और ये लंबी वीडियो होगी जो कि एक ही वीडियो में संधि टॉपिक को ख़त्म कर दिया जाएगा। तो वीडियो को अंत तक बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और हमारा पहला प्रश्न है कि विद्यार्थी शब्द में कौन सी संधि है, वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर पहला का, विद्यार्थी शब्द में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा दीर्घ संधि। ए वाला विकल्प जो है इसका पहला का सही हो जाएगा। अगर आपको इस वीडियो में ज़्यादातर प्रश्न गलत हो तो आप संधि टॉपिक को फिर से जाकर रिवाइज कर कर पढ़ लीजिएगा। यही चीज़ होता है, प्रैक्टिस सीट से आइडिया मिलता है। चलिए आगे चलते हैं। अगला हमारा दूसरा प्रश्न है, रामायण का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर दूसरा का, रामायण का अगर संधि विच्छेद की बात करें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में बना हुआ है। तो राम प्लस अयन जो होता है वह रामायण का संधि विच्छेद हो जाएगा। तो इस तरह से हमारा बी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, राम प्लस अयन। प्रश्न नंबर दूसरा का बी वाला विकल्प। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तीसरा पर, परमौषध का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। तो परमौषध का अगर संधि विच्छेद करेंगे तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा, तो वो हो जाएगा हमारा परम प्लस औषध। कौन से विकल्प में मिल रहा है, बी वाले विकल्प में सही हो जाएगा, बी वाला विकल्प तीसरा का। प्रश्न नंबर चौथा है कि सुरेंद्र में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर चौथा का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा हो जाएगा सुरेंद्र में अगर संधि की बात करें तो वो गुण संधि हो जाता है, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर पांचवा। पांचवा कह रहा है कि सन्मार्ग का संधि विच्छेद करिए। चलिए सन्मार्ग का संधि विच्छेद क्या होगा, प्रश्न नंबर पांच कह रहा है। विकल्प जो हमारा होगा वो हो जाएगा सतमार्ग, ये व्यंजन संधि के अंतर्गत आता है, ए वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर छठवां, अभ्युदय का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर छठवां का विकल्प आपके सामने है, आप उत्तर ढूंढ लीजिएगा। हमारे तरफ से जो ऑप्शन सही होगा वो हो जाएगा अभि प्लस उदय, तो विकल्प हमारा बी वाला सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा अभि प्लस उदय। बहुत ही बारीकी अंतर है, ध्यान रखिएगा। ऐसे ही प्रश्न जो है आजकल ट्रेंडिंग में चलते हैं, जो कि बारीकियों अंतर के साथ आपको देखने को मिलते हैं एग्जाम में। तो चलिए प्रश्न नंबर सात, पवन में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर सातवां का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा अयादि संधि, सी वाला विकल्प जो इसका सही हो जाएगा। <clears throat> आगे चलते हैं प्रश्न नंबर आठवां, निर्गुण का संधि विच्छेद आपको बताना है कि निर्गुण का जो है संधि विच्छेद क्या होगा। विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा निह प्लस गुण। ऑप्शन किसमें है? निह, तो ए वाले में ऑप्शन है, तो सही हो जाएगा पहला विकल्प। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर नौवां। प्रश्न नंबर नौवां का रहा कि पवित्र का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर नौवां का पवित्र का संधि विच्छेद विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा पो प्लस इत्र। कौन से विकल्प में है? बी वाले विकल्प में, पो प्लस इत्र, तो बी वाला विकल्प हमारा नौवां का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर दस। प्रश्न नंबर दस कह रहा है कि अध्ययन में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर दस का अध्ययन कौन सा विकल्प हमारा सही होगा तो वो हो जाएगा यण संधि, डी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह। प्रश्न नंबर ग्यारह कह रहा है कि प्रत्येक का संधि विच्छेद आपको बताना है। चलिए प्रश्न नंबर ग्यारह विकल्प कौन सा सही हो जाएगा तो वो हमारा विकल्प सही हो जाएगा कौन सा, प्रति प्लस एक। किस ऑप्शन ऑप्शन में है तो बी वाले में ही है, तो बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर बारह, प्रश्न नंबर बारह कह रहा है कि राजर्षि का संधि विच्छेद आपको बताना है कि राजर्षि का संधि विच्छेद क्या होगा। प्रश्न नंबर बारह का विकल्प की अगर हम बात करें तो वो हमारा विकल्प राज प्लस ऋषि। अब देखिए विकल्प कौन सा मिल रहा है, राज प्लस ऋषि, तो डी वाला विकल्प एकदम साफ मिल रहा है, सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तेरह। प्रश्न नंबर तेरह का रहा कि अभ्यर्थी में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर तेरह का, तेरह का अगर हम विकल्प की बात करें तो हमारा विकल्प जो है यण संधि वाला सही हो जाएगा, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौदह। प्रश्न नंबर चौदह कह रहा है कि पर्यावरण में कौन सी संधि है। प्रश्न नंबर चौदह का तो परि प्लस आवरण। अब देखिए इसमें कौन सा विकल्प पड़ेगा। प्रश्न नंबर चौदह का विकल्प जो हमारा होगा वो परि प्लस आवरण विकल्प हमारा डी वाला विकल्प सही हो जाएगा, यण संधि इसका सही होगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर पंद्रह।
गिरीश में कौन सी संधि है वो आपको बताना है गिरीश में। प्रश्न नंबर पंद्रह का विकल्प की अगर हम बात करें तो गिरी प्लस ईस यानी समान वर्ण जा आ रहा है यहाँ पर तो दीर्घ संधि हो जाएगा। ए वाला विकल्प जो है यहाँ पर सही हो जाएगा प्रश्न नंबर पंद्रह का। डिटेल में हम नहीं बात कर रहे हैं क्योंकि डेढ़ सौ प्रश्न हमें कवर करना है और यहाँ पर आप अपनी क्षमता को आंकिएगा कि आप संधि से कितने क्वेश्चन सही कर सकते हैं या संधि के कौन से टॉपिक, यानी संधि में भी कई प्रकार होते हैं तो कौन से संधि के प्रकार को संधि को हम आप वर्ण को नहीं पकड़ पाते हैं वो फोकस करिएगा इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से। प्रश्न नंबर सोलह, अत्यंत का संधि विच्छेद आपको बताना है। प्रश्न नंबर सोलह का विकल्प की अगर हम बात करें तो अति प्लस अंत किस विकल्प में है? अति प्लस अंत, तो बी वाले विकल्प में सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सत्रह। प्रश्न नंबर सत्रह कह रहा है कि जगदीश में कौन सी संधि है। चलिए जगदीश में कौन सी संधि है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर सत्रह का। विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा कौन सा? व्यंजन संधि। जगत प्लस ईस इसका विच्छेद होता है, तो बी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर अठारह। प्रश्न नंबर अठारह कह रहा है कि निरोग में कौन सी संधि है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर अठारह का। विकल्प की बात करें तो निरोग जो है निह प्लस रोग हो जाएगा, ऐसे में निह जब आता है तो वो विसर्ग के साथ जाया जाता है। सी वाला विकल्प हमारा अठारह का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर उन्नीस पर। प्रश्न नंबर उन्नीस कह रहा है कि प्रत्युपकार, प्रत्युपकार का संधि विच्छेद आपको बताना है प्रश्न नंबर उन्नीस का। विकल्प की बात करें तो इसका जो ऑप्शन सही होगा वो प्रति प्लस उपकार किस ऑप्शन में है तो ए वाला में ही है, तो इस तरह से ए वाला विकल्प उन्नीस का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर बीस। प्रश्न नंबर बीस कह रहा है कि सूक्ति का सही संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है, सूक्ति जो शब्द है उसका। प्रश्न नंबर बीस के अगर उत्तर की बात करें तो सु प्लस उक्ति किस ऑप्शन में मिल रहा है? देखिए सु प्लस इक्ति, और सु में भी वो मात्रा छोटा का मात्रा ध्यान रखना है, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा प्रश्न नंबर बीस का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर इक्कीस। प्रश्न नंबर इक्कीस कह रहा है कि एकाएक में कौन सी संधि है, आपको बताना है कि एकाएक में जो है कौन सी संधि होगी। प्रश्न नंबर इक्कीस का विकल्प प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इसका जो हमारा विकल्प होगा वो वृद्धि संधि हो जाएगा, बी वाला सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर बाईस। प्रश्न नंबर बाईस करा कि नवोढ़ा का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर बाईस का विकल्प आपके सामने है, अगर उत्तर की बात करें तो वो हो जाएगा हमारा नौ प्लस उठा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। नौ प्लस उठा जो है नवोढ़ा का संधि विच्छेद होगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तेईस, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में बना हुआ क्वेश्चन है। अक्षौहिणी, अक्षौहिणी का संधि विच्छेद आपको बताना है कि अक्षौहिणी का जो है संधि विच्छेद क्या होगा, प्रश्न नंबर तेईस का। अगर विच्छेद की बात करें तो अच प्लस उहणी होगा इसका, और किस ऑप्शन में है तो वो सी वाले ऑप्शन में मिल रहा है, अच प्लस उहेड़ी। बाकी ये विसर्ग वाला ऑप्शन ऐसे ही नहीं होगा। चलिए सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौबीस, शह शहार, शहार का संधि विच्छेद क्या होगा, संहार का जो है संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। विच्छेद की बात करें तो हमारा ऑप्शन जो सही होगा चौबीस का वो बी वाला ऑप्शन सम प्लस हार हो जाता है सही। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर पच्चीस। प्रश्न नंबर पच्चीस है कि निर्वाध का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। निर्वाध का संधि विच्छेद, निर्वाध की अगर संधि विच्छेद की बात करें तो वो हो जाएगा हमारा निह प्लस वाद, और ये जो विसर्ग होता है ये उड़नतुआ र में कन्वर्ट हो जाता है जब जुड़ता है शब्द, तो ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, विसर्ग संधि से क्वेश्चन है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर छब्बीस, छत्र छाया, छत्र छाया का संधि विच्छेद अगर आप करेंगे तो कौन सा ऑप्शन इसमें से आपको मिलेगा, प्रश्न नंबर छब्बीस का रहा है, कौन सा विकल्प सही होगा प्रश्न नंबर छब्बीस का, तो छत्र प्लस छाया साफ साफ आपको दिख ही रहा है, ए वाला ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सत्ताईस। प्रश्न नंबर सत्ताईस की बात करें तो प्रश्न नंबर सत्ताईस कह रहा है कि उज्ज्वल का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है, इंपोर्टेंट है प्रश्न नंबर सत्ताईस। तो उज्ज्वल की अगर संधि विच्छेद की बात करें तो उत प्लस ज्वल, अब किस विकल्प में आपको मिल रहा है तो सी वाले में ही सिर्फ मिल रहा है सत्ताईस का सी, तो इस तरह से हमारा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर अट्ठाईस है कि उद्योग में संधि होगी कौन सी, प्रश्न नंबर अट्ठाईस, उद्योग में जो है कौन सी संधि होगी वो आपको बताना है और इम्पोर्टेंट है ये प्रश्न नंबर अट्ठाईस। विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा उद्योग में व्यंजन संधि, तो बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। चलिए अब आगे आगे आपको प्रश्न दिखेंगे कि इनमें से जो विकल्प सही है उसका सही नहीं है वो विकल्प आपको इसमें से चयन करना है। अब ऐसे प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे, यानी चार विकल्प आपके सामने और गलत विकल्प आपको ढूंढना है। प्रश्न नंबर उनतीस का बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए अगर गलत विकल्प की इसमें ढूंढना है तो देखिए नय प्लस अक नायक सही है, गय प्लस अक गायक सही है, पौ प्लस अक पावक सही है, ये तीनों ऑप्शन सही है, लेकिन चयन का चे प्लस अन्य जो है नहीं होता है, तो इस तरह से हमारा जो विकल्प सही होगा वो पहला उनतीस का सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं।
आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तीस। प्रश्न नंबर तीस में भी आपको वही बताना है कि इनमें से कौन सा विकल्प गलत है, वो आपको ढूंढना है। तो देखिए इसमें जो है अतः प्लस ए, ये ऑप्शन एकदम डायरेक्टली गलत है, अतः यहाँ पर वैसे होना चाहिए तब जाकर ये ऑप्शन सही होता। तो इस तरह से हमारा विकल्प जो है तीस का ए वाला ही सही हो जाएगा। गलत ढूंढना था, पहले ही हमारे ऑप्शन में मिल गया। निर्गुण का सही है क्योंकि उड़ंतुआर और विसर्ग में कन्वर्ट हो जाता है। मनोजह एकदम एकदम सही है ये भी, और वी अर्थ मतलब व्यर्थ भी ये सत्य ही है। बाकी पहला ऑप्शन तीस का सही हो जाएगा। चलिए प्रश्न नंबर इकतीस है कि निषेध शब्द किन ध्वनियों के मेल से बना है, यानी निषेध के निषेध जो शब्द है उसका वर्ण विच्छेद यहाँ पर किया गया है। चारों ऑप्शन में से आपको बताना है कि कौन निषेध से साफ साफ मिलेगा। विकल्प जो हमारा सही होगा प्रश्न नंबर इकतीस का वो हो जाएगा सी वाला विकल्प। प्रश्न नंबर इकतीस का सी वाला विकल्प। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर बत्तीस पर। प्रश्न नंबर बत्तीस है कि संधि कि, के कितने भेद होते हैं वो आपको बताना है। बहुत सरल प्रश्न है, तीन ही भेद होते हैं। डी वाला विकल्प जो है बत्तीस का हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तैंतीस पर। प्रश्न नंबर तैंतीस है कि इनमें से स्वर संधि का उदाहरण है। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा जो है स्वर संधि का उदाहरण है वो आपको इसमें से ढूंढना है। तो तैंतीस का हमारा जो विकल्प सही हो जाएगा वो हो जाएगा डी, यानी पवन। और पवन शब्द जो है अयादि संधि के अंतर्गत, अयादि स्वर संधि जो होता है उसके अंतर्गत आता है। बाकी तीनों जो है संधि स्वर संधि का उदाहरण नहीं है, सिर्फ एक ही ऑप्शन है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौंतीस। प्रश्न नंबर चौंतीस की बात करें तो उपयुक्त, उपयुक्त, उपर्युक्त का संधि विच्छेद आपको बताना है। उपर्युक्त का प्रश्न नंबर चौंतीस का विकल्प जो हमारा सही होगा, उपर्युक्त का जब आप संधि विच्छेद करते हैं तो उप प्लस उक्त नहीं आता है, ध्यान रखिएगा, ऊपरी प्लस उक्त होता है। जैसे परि प्लस आवरण होता है ना, उसी तरह इसका भी, तो डी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा चौंतीस का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर पैंतीस पर। प्रश्न नंबर पैंतीस है कि ममतालय का संधि विच्छेद क्या होगा, वो आपको प्रश्न नंबर पैंतीस का बताना है। विकल्प की बात करें तो हमारा विकल्प जो सही होगा ममता प्लस आलय, सी वाला विकल्प जो इसका सही हो जाएगा और ये दीर्घ संधि के अंतर्गत आएगा, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर छत्तीस, स्वर संधि के कितने भेद होते हैं वो आपको बताना है। तो स्वर संधि के कितने भेद होते हैं, पांच भेद होते हैं, छत्तीस का बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। दीर्घ संधि, गुण संधि, यण संधि, वृद्धि संधि, अयादि संधि। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सैंतीस, तथापि में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। तथापि में प्रश्न नंबर सैंतीस का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो होगा दीर्घ संधि। तो ये वाला विकल्प हमारा सही होगा। तथापि में जो है दीर्घ संधि होगी, तथा प्लस अपि यानी समान स्वर जब आते हैं तो वहां दीर्घ संधि होती है, इस बात को ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर अड़तीस पर, बहिष्कार में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर अड़तीस का विकल्प की बात करें तो बहिष्कार जो मूर्धन्या से आ जाता है बीच में, जब शब्द के बीच में मूर्धन्या सा आ जाएगा तो हमेशा विसर्ग के ही साथ जाइएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। तो डी वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर उनतालीस, उत्कृष्ट में कौन सी संधि, उच्छित, उच्च शिष्ट, उच्च शिष्ट, उच्छिष्ट, उच्छिष्ट, उच्छिष्ट इसको पढ़ा जाता है, उच्छिष्ट, उच्छिष्ट में कौन सी संधि है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर उनतालीस का। विकल्प जो हमारा सही होगा वो हमारा विकल्प सही हो जाएगा। उच्छिष्ट की अगर हम बात करें तो हमारा व्यंजन संधि बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चालीस, रत्नाकर में कौन सी संधि है वो आपको बताना है कि प्रश्न नंबर चालीस में रत्नाकर में कौन सी संधि है तो रत्न प्लस आकार ये की चीज हो जाएगा, ए वाला विकल्प दीर्घ संधि। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर इकतालीस, प्रश्न नंबर इकतालीस कह रहा है कि तललीन का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है प्रश्न नंबर इकतालीस का कि तललीन का संधि विच्छेद, ऑप्शन जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा तत् प्लस लीन, डी वाला विकल्प सही हो जाएगा, व्यंजन संधि के अंतर्गत आएगा, ध्यान रखिएगा। व्यंजन संधि पकड़े पढ़े होंगे तो आप जरूर इस ऑप्शन को सही करेंगे। प्रश्न नंबर बयालीस है कि अ के साथ अगर ई मिलता है तो ए स्वर संधि के किस भेद के व्यक्त करता है, ये किस जो है संधि को, स्वर संधि को व्यक्त करेगा अगर अ के साथ ई मिलेगा तो, तो किसको व्यक्त करेगा, तो वो करेगा हमारे किस ऑप्शन को, तो बी वाले ऑप्शन को, यानी कि बयालीस का हमारा जो ऑप्शन सही हो जाएगा गुण संधि वाले ऑप्शन को व्यक्त करेगा। ध्यान रखिएगा, व्यक्त करेगा किसको, गुण संधि को, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर आ जाते हैं तिरालीस पर। प्रश्न नंबर तिरालीस कह रहा है कि मतैक्य में कौन सी संधि है। प्रश्न नंबर तिरालीस, मतैक्य में कौन सी संधि है, तो वो हमारा विकल्प सही हो जाएगा बी वाला वृद्धि संधि हो जाएगी। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौवालीस। प्रश्न नंबर चौवालीस कह रहा है कि पर्यावरण का संधि विच्छेद करिए। चलिए पर्यावरण का संधि विच्छेद करिए, कौन सा विकल्प मिलेगा? पर्यावरण का अगर संधि विच्छेद करेंगे तो विकल्प जो हमारा सही होगा आएगा परि प्लस आवरण, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 45, यथार्थ में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 45 का यथार्थ में अगर संधि की बात करें तो वो दीर्घ संधि हो जाएगी, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर आ जाते हैं 46 पर। 46 करा कि नयन का संधि विच्छेद करिए कि कौन सा नयन का जो है संधि विच्छेद होगा। प्रश्न नंबर 46 में नयन की अगर संधि विच्छेद की बात करें तो कौन सा विकल्प सही होगा? तो 46 का डी वाला विकल्प, ने प्लस अन होता है नयन, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सैंतालीस, भावुक का संधि विच्छेद आपको बताना है। प्रश्न नंबर सैंतालीस विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा भव प्लस उक, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, भव प्लस उक। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 48। प्रश्न नंबर 48 कह रहा है कि सज्जन का संधि विच्छेद क्या होगा। विकल्प आपके सामने है। सज्जन का जो है संधि विच्छेद की अगर हम बात करें तो सत प्लस जन होगा और किस ऑप्शन में है तो सिर्फ बी ही में है। प्रश्न नंबर उनचास, दृगंचल का संधि विच्छेद आपको बताना है। प्रश्न नंबर उनचास का, तो दृगंचल की अगर संधि विच्छेद कर, करेंगे तो दृग प्लस अंचल, सी वाला विकल्प सही हो जाएगा, व्यंजन संधि के अंतर्गत आएगा और इंपॉर्टेंट है, ये पहला रूल ही व्यंजन संधि का है तो ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर पचास, राकेश का संधि विच्छेद होगा, वो आपको इसमें से ढूंढना है। राकेश का संधि विच्छेद, चलिए विकल्प कौन सा सही होगा पचास का वो आप बता दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बना हुआ है। राकेश का संधि विच्छेद की बात करें तो राका प्लस ईस होता है, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर इक्यावन। इक्यावन कह रहा है कि संधि किन शब्दों की बनती है। संधि जो है किन शब्दों की बनती है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर इक्यावन का। विकल्प जो अगर हमारा सही होने की बात करें तो संधि देखिए संस्कृत होती है एक तरह का, तो वो बनेगा तत्सम शब्दों का बनता है, तो डी वाला विकल्प इक्यावन का सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर आ जाते हैं बावन पर। प्रश्न नंबर बावन कह रहा है कि निराधार में प्रयुक्त संधि आपको बताना है कि निराधार में कौन सा प्रयुक्त संधि किया गया है इसमें। तो निराधार में अगर संधि की बात करें तो विसर्ग संधि होगा, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा बावन का। प्रश्न नंबर तिरपन है कि सच प्लस चरित्र, सच चरित्र किस संधि का उदाहरण है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर तिरपन का विकल्प आपके सामने है और साफ साफ दिख रहा है किस चीज का, तो व्यंजन संधि का। तो विकल्प हमारा कौन सा सही हो जाएगा, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा।
आगे चलते हैं प्रश्न नंबर अब आ जाते हैं चौवन पर। प्रश्न नंबर चौवन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा व्यंजन संधि का उदाहरण है, वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर चौवन में व्यंजन संधि का उदाहरण आपको बताना है। हमारा जो विकल्प सही हो जाएगा वो हो जाएगा सदाचार। सदाचार डी वाला विकल्प जो है व्यंजन संधि का उदाहरण है। प्रश्न नंबर पचपन है कि कपि प्लस ईस का सही संधि संयोग कौन सा होगा, वो आपको इसमें से बताना है। तो कपि प्लस ईस जब जुड़ता है तो कपीस बनता है, और कपीस किस ऑप्शन में है वो आपको ढूंढना है पचपन का। तो कपीस जो है हमारा बी वाला विकल्प सही हो जाएगा, क्योंकि जब छोटी ई बड़ी ई मिलती है तो बड़ी ई का ही निर्माण होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर पचपन, विसर्ग के साथ स्वर अथवा व्यंजन के संयोग से जो विकार उत्पन्न होता है उसे किस संधि के नाम से जानते हैं, वो आपको बताना है प्रश्न नंबर छप्पन का। विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा, उसको हम विसर्ग संधि के नाम से जानते हैं। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर संतावन। प्रश्न नंबर संतावन कह रहा है कि मनः प्लस रमा, मनः प्लस रमा में संधि करने से जो शब्द बनेगा उसका संबंध किस संधि से होगा। प्रश्न नंबर संतावन कह रहा है किस संधि से होगा, तो मनः प्लस रमा जब संयोग होगा तो वो विसर्ग संधि का ही रूप होगा, क्योंकि इसमें विसर्ग लगा है सीधी सीधी, तो बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर अंठावन पर। प्रश्न नंबर अंठावन कह रहा है कि इति प्लस आदि इत्यादि में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर अंठावन का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा यण संधि। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर उनसठ, मृत्यु उपरांत, मृत्यु प्रश्न उपरांत में संधि करने से एक शब्द निर्मित होगा और वो शब्द कौन सा होगा, ऑप्शन के अकॉर्डिंग आपको ढूंढना है उनसठ का। तो मृत्यु परांत जो है ये हमारा जो है ए वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, मृत्यु परांत ये नहीं होगा, मृत्युपरांत, मृत्युपरांत, मृत्यु, मृत्युपरांत, मृत्यु, मृत्युपरांत डी, ये ए बी वाला ऑप्शन जो है हमारा सही हो जाएगा, ध्यान रखिएगा बी वाला, ए वाला ऑप्शन नहीं होगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर साठ, द्वापी, द्वापी का सही संधि विच्छेद आपको करना है इस प्रश्न साठ का। कौन सा विकल्प सही होगा, तो दो प्लस अपी जो है बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर इकसठ है कि निम्न में से यण संधि कौन सी है वो आपको बताना है यण संधि। विकल्प जो हमारा सही होगा वो इकसठ का ए वाला विकल्प यद्यपि जो है यण संधि में आएगा, इस बात को ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर बासठ कह रहा कि अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद है, इसमें से आपको बताना है। तो अन्वेषण का शुद्ध संधि विच्छेद की बात करें तो अनु प्लस एषण हो जाएगा, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तिरसठ है कि संविधान का संधि विच्छेद क्या होगा, वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर तिरसठ का विकल्प जो होगा हमारा शम प्लस विधान, साफ साफ दिख ही रहा है, बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौसठ, संस्कृत का संधि विच्छेद आपको करना है। प्रश्न नंबर चौसठ में कौन सा विकल्प सही होगा, तो वो हमारा बहु शम प्लस कृति, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर पैंसठ में, अंतरात्मा का संधि विच्छेद होगा, इसमें से कौन सा अंतरात्मा का। चलिए प्रश्न नंबर पैंसठ का विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा अंतः प्लस आत्मा, बी वाला विकल्प इसमें साफ मिल रहा है। चलिए प्रश्न नंबर छाछठ, अंतो अंततोगत्वा, अंततोगत्वा का संधि विच्छेद आपको करना है प्रश्न नंबर छाछठ में। विकल्प जो हमारा सही होगा अंततः गत्वा जो है ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा छाछठ का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सड़सठ, प्रत्यक्ष में संधि है कौन सी। सड़सठ का विकल्प आपको बताना है, प्रत्यक्ष में संधि कौन सी है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर सड़सठ का। विकल्प जो हमारा सही होगा वो यण संधि हो जाएगा, बी वाला विकल्प सड़सठ का सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर अड़सठ, मनोविज्ञान में कौन सी संधि है, अड़सठ कह रहा है कौन सी संधि होगी, तो इसमें जो है विसर्ग संधि होगी। प्रश्न नंबर आगे चलते हैं, भानुदय, भानुदय में भानुदय का संधि विच्छेद आपको करना है, उनहत्तर प्रश्न कर रहा है। विकल्प जो हमारा होगा वो हो जाएगा भानु प्लस उदय, सी वाला विकल्प। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सत्तर, लोकैषणा, लोकैषणा में संधि है आपको बताना है प्रश्न नंबर सत्तर का कि लोकैषणा में कौन सी संधि है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर सत्तर का। विकल्प जो हमारा होगा सी वाला वृद्धि संधि हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर इकहत्तर, इंद्रासन का संधि विच्छेद होगा। प्रश्न नंबर इकहत्तर का इंद्रासन का संधि विच्छेद क्या होगा, तो इंद्र प्लस आसन, और ऑप्शन पहला ही हमारा मिल गया, ये वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर बहत्तर, देवासुर में संधि होगी वो आपको बताना है, देवासुर में कौन सी संधि विच्छेद होगी। प्रश्न नंबर बहत्तर का विकल्प जो हमारा होगा वो स्वर संधि होगा, क्योंकि देव और असुर सीधी सीधी ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर तिहत्तर, हिमालय का संधि विच्छेद आपको करना है। चलिए हिमालय, हिम प्लस आलय किस ऑप्शन में है, तो तिहत्तर का हमारा ऑप्शन मिल रहा है कौन सा, हिम प्लस आलय, बी वाला विकल्प जो है तिहत्तर का हमारा सही हो जाएगा। ध्यान रखिएगा इस पर मत जाइएगा, हिम प्लस आलय बी वाला विकल्प।
आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौहत्तर, धनुष धनुष्टंकार का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर चौहत्तर का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा धनुष्ट प्लस कार। अब देखिए यहाँ बीच में मूर्धन्य से मैंने बताया ना कि विसर्ग संधि के अंतर्गत आता है, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा, ऐसे पकड़िएगा। आगे चलते हैं प्लस नंबर पचहत्तर, लंबोदर का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। तो लंबा प्लस उदर किस ऑप्शन में है, लंबा प्लस उदर ए वाला भी ऑप्शन में है। पचहत्तर का हमारा लंबा प्लस उदर, लंब प्लस उदर, लंबा प्लस उदर, लंब होना चाहिए, डी वाला भी ऑप्शन दिया है तो लंब प्लस उदर वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। लंबा पढ़ेंगे तो एक तरह का तद्भव हो जाता है, तत्सम हमें ढूंढना है, संधि तत्सम का ही रूप होती है। प्रश्न नंबर छिहत्तर, भारतेंदु में संधि होगी वो आपको बताना है, भारतेंदु में कौन सी संधि होगी छिहत्तर का। विकल्प की अगर हम बात करें तो गुण संधि हो जाएगा, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर सतहत्तर, ऋग्वेद का संधि विच्छेद होगा क्या वो आपको बताना है। तो ऋग्वेद की अगर संधि विच्छेद की बात करें तो ऋग प्लस वेद, और विकल्प जो हमारा सतहत्तर का सही होगा वो हो जाएगा ए वाला विकल्प, क्योंकि ये ग जो आधा है ना ये आधा क के रूप में होता है, व्यंजन संधि का ये उदाहरण ध्यान रखिएगा, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर अठहत्तर, प्रागैतिहासिक का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, कौन सा विकल्प सही होगा तो प्राग प्लस ऐतिहासिक, और किस ऑप्शन में है तो देखिए हलंत वाला ऑप्शन ये हमारा जो है सही हो जाएगा, बी वाला विकल्प। आगे चलते हैं प्लस नंबर सेवेंटी नाइन, लघुर्मी का संधि विच्छेद करिए, लघु प्लस उर्मी किस ऑप्शन में है वो आपको ढूंढना है। प्रश्न नंबर सेवेंटी नाइन का विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा प्रश्न नंबर सेवेंटी नाइन का ए वाला, देखिए लघु प्लस उर्मी ए वाला विकल्प हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्लस नंबर अस्सी, धर्मार्थ में संधि कौन सी होगी वो आपको बताना है। अस्सी का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा दीर्घ संधि ही होगी, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर इक्यासी, अभिषेक का संधि विच्छेद होगा क्या वो आपको बताना है। इक्यासी का विकल्प जो अगर हम बात करें तो अभी प्लस सेक जो है हमारा बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्लस नंबर बयासी, विद्यालय में कौन सी संधि है तो दीर्घ संधि है, ए वाला बयासी का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तिरासी, सच्छात्र सच छात्र सच्छात्र का संधि विच्छेद क्या होगा आपको बताना है। तो सत्य प्लस जो सत्य प्लस कौन सा ऑप्शन और होगा, सत्य प्लस तिरासी का सत्य प्लस शास्त्र, और शास्त्र में जो है बड़ा सवाला होना चाहिए, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर चौरासी, रजनीश में प्रयुक्त संधि कौन सी है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर चौरासी इंपोर्टेंट है, एग्जाम में बना हुआ है ये वाला, तो कौन सा विकल्प ये दीर्घ संधि के अंतर्गत आएगा, रजत प्लस ईस, ये वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा।
रजनी प्लस ईस हो जाता है। आगे चलते हैं पचासी प्रश्न, शिक्षालय का सही संधि विच्छेद आपको करना है। प्रश्न नंबर पचासी का विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो हो जाएगा शिक्षा प्लस आलय, डी वाला विकल्प दीर्घ संधि के अंतर्गत आएगा। प्रश्न नंबर छियासी, गंगोदक में संधि आपको बताना है कि गंगोदक में संधि क्या होगी, तो गुण संधि होगी, सीधी सीधी बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर सतासी, विधायक में कौन सी संधि होगी वो आपको बताना है। संधि की अगर हम बात करें तो विधायक में जो है आयादि संधि हो जाएगा, डी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। सतासी का डी वाला विकल्प जो है सही हो जाएगा। इसके बीच में देखिए आय पाया जा रहा है, ध के बाद जो है आय पाया जाता है और अय आ, औ आय आय, देखिए औ अय आय आओ ये पाया जाए ना तो आदि संधि के अंतर्गत जाया जाता है, डी वाला विकल्प सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर अट्ठासी, अत्याधुनिक में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर अट्ठासी का विकल्प जो हमारा सही होगा यण संधि, डी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 89, नायक का संधि विच्छेद आपको बताना है। नायक का संधि विच्छेद की अगर हम बात करें तो वो हमारा विकल्प सही हो जाएगा नय प्लस अक, और किस ऑप्शन में है तो सी वाला में ऑप्शन में। ये आक तो होगा नहीं, सीधी सीधी ऐसे कट जाएगा, अक होगा लेकिन नो नहीं होगा, नय होगा लेकिन यहाँ आक दे दिया ये तो हो ही नहीं सकता, अन्य तो हो ही नहीं सकता, तो सी वाला विकल्प। प्रश्न नंबर नब्बे, वार्तालाप का संधि विच्छेद आपको बताना है। चलिए वार्तालाप का संधि विच्छेद कौन सा होगा, नब्बे प्रश्न कह रहा है। विकल्प जो हमारा हो जाएगा सही वो हो जाएगा वार्ता प्लस आलाप, किसमें है, ये वाला में ही है, दीर्घ संधि के अंतर्गत आएगा। प्रश्न नंबर इक्यानवे, आशीर्वाद का सही संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। इक्यानवे में कौन सा विकल्प सही होगा तो वो हो जाएगा हमारा आशी प्लस वाद, बी वाला विकल्प सही हो जाएगा, क्योंकि ये र जो है विसर्ग में कन्वर्ट हो जाता है, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर बानवे, प्रथमोध्याय में संधि होगी कौन सी वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर बानवे में विकल्प की अगर हम बात करें तो विसर्ग संधि होगा, सी वाला विकल्प जो है इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर तिरानवे, भास्कर का संधि विच्छेद क्या होगा। विकल्प की अगर हम बात करें तो भाग प्लस कर हो जाता है, ये आधा स है ना तो ये विसर्ग में कन्वर्ट हो जाता है, बी वाला विकल्प ये विसर्ग संधि के अंतर्गत आएगा, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर चौरानवे, परमौ परमौदार्य में कौन सी संधि होगी, चौरानवे प्रश्न कह रहा है कौन सी संधि होगी तो वृद्धि संधि होगी, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा चौरानवे का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर पंचानवे, वनौषध का संधि विच्छेद आपको करना है। इसका जो हमारा ऑप्शन सही होगा बी वाला वन प्लस औषध हो जाएगा।
प्रश्न नंबर नब्बे, संधि का संधि विच्छेद करना है भाई, संधि का संधि विच्छेद करना है, छियानवे प्रश्न कह रहा है, कौन सा होगा? सम प्लस धी, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा प्रश्न नंबर छियानवे का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर संतानवे, स्वच्छ स्वच्छंद का संधि विच्छेद करिए। संतानवे प्रश्न, स्वच्छंद का संधि विच्छेद करिए, कौन सा विकल्प सही होगा? तो स्व प्लस छंद, ऑप्शन कौन सा? बी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर अंठानवे, श्रीमन नारायण का संधि विच्छेद क्या होगा? अंठानवे प्रश्न कह रहा है। विकल्प की बात करें तो श्रीमन का जो है श्रीमत नारायण कहेंगे, बी वाला विकल्प जो है हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि ये न जो है ना त में कन्वर्ट हो जाता है, ध्यान रखिएगा, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर निन्यानवे, साक्षर का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है प्रश्न नंबर निन्यानवे का। विकल्प की बात करें तो स प्लस अक्षर हो जाएगा, बी वाला विकल्प इंपोर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं दसवां सौवां प्रश्न, पीताम्बर में कौन सी संधि है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर सौ। पीताम्बर में अगर हम बात करें तो ऑप्शन जो हमारा सही होगा ए वाला ऑप्शन दीर्घ संधि हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ एक, तथैव का संधि विच्छेद करिए, कौन सा विकल्प आपको मिलेगा तथैव का? प्रश्न नंबर एक सौ एक, तत् प्लस एव, ऑप्शन जो हमारा पहला ही मिल गया है, ए वाला सही हो जाएगा। अगला प्रश्न एक सौ दो, किन्नर का विच्छेद करिए, कौन सा ऑप्शन मिलेगा एक सौ दो का? चलिए विकल्प की बात करें तो किम प्लस नर हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर एक सौ तीन, अतः प्लस एव का संधि विच्छेद करिए, क्या होगा? प्रश्न नंबर तीन का, एक सौ तीन का इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में बना हुआ है, ऐसे प्रश्न, ये प्रश्न बना हुआ है एक सौ तीन का, ऑप्शन जो होगा अतः प्लस ए, ए वाला सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर एक सौ चार, तमोगुण, तमोगुण का संधि विच्छेद करिए एक सौ चार का, विकल्प जो हमारा सही हो जाएगा वो तमह प्लस गुण हो जाएगा, बी वाला विकल्प सही हो जाएगा। ये विसर्ग भी ओ में कन्वर्ट होता है, ये एक रूल होता है विसर्ग संधि के अंतर्गत, ध्यान रखिएगा। प्रश्न नंबर एक सौ पांच, अधरोष्ठ, अधरोष्ठ, अधरोष्ठ में जो है कौन सी संधि होगी वो आपको बताना है। एक सौ पांच का विकल्प जो हमारा सही होगा अधर प्लस ओष्ठ, टी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर एक सौ छह, हरीश का संधि विच्छेद करिए, एक सौ छह का कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो हरि प्लस इस, ए वाला ऑप्शन मिल रहा है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ सात, यशोदा का संधि विच्छेद करिए, कौन सा सही होगा? प्रश्न नंबर एक सौ सात का, तो यशोदा का यश प्लस दा, पहला ही ऑप्शन हमारा मिल गया, ये वाला भी सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ आठ, रमेश का संधि विच्छेद करना है, कौन सा ऑप्शन सही होगा? प्रश्न नंबर एक सौ आठ का विकल्प की बात करें तो हमारा जो ऑप्शन सही होगा वो हो जाएगा डी वाला, रमा प्लस ईस।
आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 109, सच्चिदानंद का संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। तो सच प्लस सत्य यानी ये च जो है त में कन्वर्ट होगा तो ये मिल सकता है, सच प्लस चित्त ये भी हो सकता है, और आनंद, एकदम बी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा प्रश्न नंबर 109 का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 110, यह करा कि सदानंद का संधि विच्छेद आपको करना है। विकल्प कौन सा सही होगा? तो ऑप्शन हमारा जो सही होगा वो हो जाएगा सत प्लस आनंद। अब पहला ही ऑप्शन हमारा दिख रहा है, ए वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलता है प्रश्न नंबर 111, दुशासन का संधि विच्छेद आपको करना है। चलिए दुशासन का ऑप्शन जो हमारा सही हो जाएगा वो बी वाला विकल्प ही सही हो जाएगा, क्योंकि ये विसर्ग जो है ना ये आधा जो बड़ा सा होता है उसमें कन्वर्ट हो जाता है, तो ये चीजें ध्यान रखिएगा 111 का बी वाला ऑप्शन। चलिए आगे चलते हैं, सदैव वृद्धि संधि का उदाहरण है सदैव, कौन सा ऑप्शन विच्छेद करेंगे तो होगा सदैव का। चलिए प्रश्न नंबर 112 का ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा सदा प्लस ए। ऑप्शन कस में है? ए वाले में ऑप्शन है, ए वाला विकल्प हमारा 112 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 113, नयन अयादि संधि का उदाहरण है, कौन सा ऑप्शन सही होगा बताना है आपको तेरह का, 113 का। नयन का जो है एक बार ये ऑप्शन रिपीट होगा चुका है प्रश्न, तो ध्यान रखिएगा नयन का ने प्लस अन होता है, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 114, भवन का जो है संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 114 का ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो होगा भो प्लस अन, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 115, यद्यपि, यद्यपि जो है विच्छेद करेंगे तो क्या होगा वो आपको ढूंढना है, तो यदि प्लस अपि ऑप्शन यही सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 116, पवन का जो है संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है। 116 का ऑप्शन की बात करें तो पवन का जो है पो प्लस अन होता है, इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर आ जाते हैं, ये थोड़ा पीडीएफ ढंग से थोड़ा क्वेश्चन नहीं बन पाया तो ध्यान रखिएगा, चलिए मैं आपको सुना ही दूंगा। 117 प्रश्न करा कि उन्नति, उन्नति का जो है संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है 117 का। तो उन्नति की अगर संधि विच्छेद की बात करें तो उत प्लस नति हो जाएगा, ऑप्शन जो हमारा सही होगा ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, उत प्लस नति, जो आधा न है ना वो त में कन्वर्ट हो जाता है व्यंजन संधि में, तो ध्यान रखिएगा। आगे चलते हैं 118, मविस गवीस, गवीस है, गवीस, गवीस है, ग है ये, ध्यान रखिएगा, ग ये थोड़ा गलत लिखा गया, ग वी और बाड़ा स, यही है शब्द गवीश। गवीश का संधि विच्छेद करना है 118 का। ऑप्शन जो हमारा सही होगा गो प्लस ईस हो जाएगा, तो बी वाला ऑप्शन हमारा मिल रहा है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 119 का अनन्ना भाव। अनन्ना भाव थोड़ा क्वेश्चन है, दो चार क्वेश्चन जो है गड़बड़ा गया पीडीएफ, तो ध्यान रखिएगा अभी वो खत्म हो जाएगा। वो 119 का अनन्ना भाव का जो है संधि विच्छेद क्या होगा वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 119 का। ऑप्शन की बात करें तो अन्न प्लस अभाव हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। देविच्छा, देविच्छा का जो है, देविच्छा का जो है संधि विच्छेद क्या होगा 120 प्रश्न कह रहा है। तो देविच्छा का जो, देविच्छा का जो है देवी प्लस इच्छा, और किस ऑप्शन में है, सी वाले ऑप्शन में ही है देवी प्लस इच्छा। प्रश्न नंबर 121 क्षण मार्ग, क्षण मार्ग जो है, क्षण मार्ग है मूर्धनिया स है, फिर आधा ड़ है, फिर म पराक मंत्र मार आग, यही है ऑप्शन प्रश्न है। चलिए इसका विच्छेद करेंगे तो क्या होगा, 121 कह रहा है, ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो सट प्लस मार्ग हो जाता है, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 122 स्वागत, स्वागत ये वाला स्वागत है, स्ववागत यही लिखा हुआ है। स्वागत का संधि विच्छेद क्या करेंगे तो सु प्लस आगत होता है, सी वाला ऑप्शन 122 का सही हो जाएगा। आगे चलते हैं मनोरथ, 123 प्रश्न है, इंपोर्टेंट है। मनोरथ का संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा, तो मनः प्लस रथ, किस ऑप्शन में है, बी वाले ऑप्शन में है, मनः प्लस रथ। विसर्ग संधि का ध्यान रखिएगा। 124 सप्तर्षि, सप्तर्षि में जो है संधि विच्छेद करेंगे तो क्या होगा वो आपको बताना है, सप्तर्षि का संधि विच्छेद। 124 का जो विकल्प से होगा सप्त प्लस ऋषि, बी वाला ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 125 बस यहीं तक था, 125 तक था, सही हो जाएगा। उज्ज्वल, उज्ज्वल जो है, उज्ज्वल का संधि विच्छेद क्या करेंगे तो क्या होगा ऑप्शन वो आपको बताना है। तो उज्ज्वल का जब आप संधि विच्छेद करेंगे तो उत प्लस ज्वल होता है और ऑप्शन हमारा पहला ही सही हो जाएगा 125 का। आगे चलते हैं 126 मतैक्य, रिपीटेड क्वेश्चन इंपोर्टेंट है। मतैक्य जो है कौन सा संधि होगा, संधि विच्छेद कौन सा होगा वो आपको बताना है। वृद्धि संधि के अंतर्गत उदाहरण है, ध्यान रखिएगा वृद्धि संधि के अंतर्गत, लेकिन इसका विच्छेद कर कर आपको बताइए 126 का ऑप्शन जो हमारा मत प्लस एक, ये वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 127 रीत्यानुसार, रीत्यानुसार का संधि विच्छेद रीति प्लस अनुसार, अब किस ऑप्शन में है तो सी वाला ऑप्शन 127 का हमारा सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 128 प्रतीक्षा, प्रतीक्षा जो है इसका संधि विच्छेद करिए। प्रश्न नंबर 128 का ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा प्रीति प्लस इच्छा। कौन सा प्रश्न नंबर 128 का ए वाला ऑप्शन जो है हमारा सही हो जाएगा प्रश्न नंबर 128 का। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ उनतीस, सखेव, सखेव का जो है संधि विच्छेद करिए, कौन सा ऑप्शन सही होगा एक सौ उनतीस का। विकल्प की अगर हम बात करें तो सखी प्लस ए हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अब दिए गए शब्द में से कौन सी संधि है वो आपको चुनना है, यहाँ से प्रश्न आपको मिलेंगे। जैसे भवन में आपको बताना है कि कौन सी संधि है प्रश्न नंबर 130 का, तो भवन में जो है अयादि संधि होगी, अव जो है बीच में पाया जा रहा है, तो ऐसे ही आप याद कर सकते हैं, सी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 131, सदैव में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 131 का ऑप्शन जो है वृद्धि संधि जो है हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 132, परिणाम जो है कौन सा संधि होगा परिणाम में, वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 132 का ऑप्शन जो हमारा सही हो जाएगा वो व्यंजन संधि होगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ तैंतीस, निरपराध, निरपराध में जो है कौन सी संधि होगी, इंपॉर्टेंट है। 133 कौन सा संधि होगा निरपराध, तो वो हो जाएगा विसर्ग संधि के अंतर्गत, डी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 134, निससीम, निससीम में जो है कौन सी संधि होगी वो आपको 134 का बताना है। ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो सी वाला विसर्ग संधि ही होगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 135, अभ्यागत में जो है कौन सी संधि होगी वो आपको बताना है। ऑप्शन की बात करें 135 का तो सी वाला ऑप्शन यण संधि हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 136, 36 कह रहा है कि निर, निर्लिप्त, निर, निर्लिप्त में जो है कौन सी संधि होगी, बहुत इंपॉर्टेंट है। निर्लिप्त में कौन सी संधि होगी, तो 136 का जो हमारा ऑप्शन सही होगा वो हो जाएगा ए वाला विसर्ग संधि। ये र उड़ंतुआ है ना, तो ये विसर्ग में कन्वर्ट हो जाता है, इस बात को ध्यान रखिएगा, इसी वजह से हो रहा है। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 137, संवाद में कौन सी संधि होगी वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 137 का इंपॉर्टेंट है ये। ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा व्यंजन संधि। ये प्रश्न बना हुआ है, इंपॉर्टेंट है, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रख लीजिएगा। सी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, संवाद में व्यंजन संधि। निष्कपट, निष्कपट में कौन सी संधि है वो आपको बताना है। प्रश्न नंबर 138 का ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो विसर्ग संधि सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर एक सौ उनतालीस, ये भी इंपॉर्टेंट ही है। युधिष्ठिर में कौन सी संधि है वो आपको बताना है प्रश्न नंबर एक सौ उनतालीस का। ऑप्शन की बात करें तो व्यंजन संधि हो जाएगा, युधिष्ठिर में व्यंजन संधि। अगला प्रश्न है कि जलौद में कौन सी संधि है वो आपको बताना है 140 का। जलौद की बात करें तो वृद्धि संधि हो जाएगा, बी वाला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 141, अनन्वय, अन्वय, अन्वय जो है कौन सी संधि होगी अन्वय में, चलिए प्रश्न में एक, एक तो एक सौ इकतालीस, अन्वय में कौन सी संधि होगी? तो वो होगी यण संधि होगी, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 142, पितृच्छा में कौन सी संधि होगी? वो आपको बताना है। 142 का ऑप्शन जो हमारा सही हो जाएगा यण ही संधि इसमें भी होगी। प्रश्न नंबर एक सौ तिरालीस, शयन में कौन सी संधि होगी? वो आपको बताना है। ऑप्शन जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा अयादि संधि, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 144, व्युत्पत्ति में कौन सी संधि होगी? वो आपको बताना है प्रश्न नंबर 144 का। तो व्युत्पत्ति की बात करें तो ये यण संधि के अंतर्गत आता है। प्रश्न नंबर 145, यह प्रश्न कह रहा है कि विसर्ग संधि, विसर्ग संधि, विसर्ग, विसर्ग शब्द में जो है कौन सी संधि होगी? प्रश्न नंबर 145 कह रहा है, तो इसमें जो है व्यंजन संधि हो जाएगा, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 146 है कि देवेंद्र में कौन सी संधि होगी? देवेंद्र की बात कर रहा है, विकल्प जो हमारा सही होगा वो हो जाएगा सी वाला विकल्प, देव प्लस इंद्र, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 147, स्वैच्छिक में कौन सी संधि होगी? 147 कह रहा है, तो वो हमारा विकल्प जो होगा वृद्धि संधि, बी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। प्रश्न नंबर 148, जगत, जगन्नाथ, जगन्नाथ में जो है कौन सी संधि होगी? इंपोर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, एग्जाम में बना हुआ ये पॉइंट है। 144, जगन्नाथ में कौन सी संधि होगी? तो वह व्यंजन संधि होगी, सी वाला विकल्प इसका सही हो जाएगा। अगर विच्छेद करेंगे तो जगत प्लस नाथ होगा। प्रश्न नंबर एक सौ उनचास, पित्रादेश में कौन सी संधि होगी? वो आपको बताना है प्रश्न नंबर एक सौ उनचास का। विकल्प की बात करें तो वो हमारा विकल्प सही होगा डी वाला ऑप्शन, यण संधि होगी। इंपोर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। पित्रादेश में यण संधि होगी, पितृ प्लस आदेश विच्छेद करेंगे तो होगा। प्रश्न नंबर 150 और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न, गुरुत्वाकर्षण में कौन सी संधि होगी वो आपको बताना है। तो गुरुत्वाकर्षण में अगर संधि की बात करें तो गुरुत्व प्लस आकर्षण, अब ऐसे ही विच्छेद करेंगे दीर्घ संधि आ जाएगा, क्योंकि जब समान स्वर आता है ना विच्छेद करने के बाद तो वो दीर्घ संधि में ही चला जाता है। तो ये थे 150 महत्वपूर्ण क्वेश्चन, सिर्फ संधि से मैंने आपको करा दिया है। आज हमारा संधि टॉपिक भी खत्म हो गया, बाकी नेक्स्ट टॉपिक हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। चलिए आज के लिए बस इतना ही, thank you.